नमस्कार दोस्तों भूत क्या सच में होते हैं। वेज्ञानिकों ने दिया ये जवाब अगर आप भूतों में विश्वास रखते हैं तो यकीन मानिए ऐसा करने वाले आप एकलोते नहीं है। दुनिया की कई संस्कृतियों में लोग आत्माओं और मृत्यू के बाद दूसरी दुनिया में रहने वाले लोगों पर भरोसा करते हैं। असल में भूतों पर विश्वास दुनिया में सबसे ज्यादा मानी जाने वाली पैरानॉर्मल एक्टिविटी है। हर दिन हजारों लोग भूतों की कहानिया पढ़ते हैं। फिल्में बनती हैं, उन्हें देखते हैं। यह सिर्फ मन और अंजन नहीं, उसके उपर का मामला है। आई ये जानते हैं कि भूतों के भूत, वर्तमान और भविश्य को लेकर विज्ञान का तारकिक जवाब क्या है। साल 2019 में आएपसस पॉल में ये बात सामने आई थी कि 40% अमेरीकी लोगों भूतों में भरोसा करते हैं। इस सर्वे में 7% दी लोगों ने ये भी मानना था कि वो वेंपायर्स में भी विश्वास करते हैं। भूतों की कहानिया हर धर्म में होती हैं। सहित्य में भी दिखाई देती हैं। बहुत से लोग पैरानॉर्मल बातों पर भरोसा करते हैं। मृत्यू के नजदी जारकर वापस आने के आद में पता चला कि इसका मुख्य जार्ज करता है रिहोड़िनी एक प्रॉड है। वेग्यानिक और परभूतों पर रिसर्च इसलिए मुश्किल हो जाती है क्यूंकि है रतंगेज तरीके से इन्हे लेकर अलजीब गरीब और अप्रत्याशित घटनाएं होती हैं। जैसे दरवाज्रों का खुद खुलना या बंध होना, चाभी का गायब हो जाना, किसी मृत रिष्टिदार का दिखना, सडख पर परच्छाईयों का घुमना, आदी। सोशियोलोजिस्ट डेनिस एंड मिशेल वासकुल ने साल 2016 में एक किताब लिखी। किताब तर नाम था गास्ली एंकाउंटर्ज, दाउंटिंग अवेवरी दे लाइफ। इसमें कई लोगों के द्वारा भूतों के अनुभव पर कहानिया थी। इस किताब में यह बात सामने आई कि बहुत से लोग इस बात को लेकर पुखता नहीं थे कि उन्होंने सच में भूत ही देखा है, या यह पैरानॉर्मल यानी परालोकिक प्रक्रिया हुई भी है या नहीं, क्यूंकि जिस तरह की चीज़ें उन्होंने देखी वो बहुत की इमेज से मिलती नहीं है, ज्यादतर लोगों ने कहा कि उन्होंने ऐसी चीज़ें और गटनाएं महसूस की हैं, जिन्हें परिभाशत करना मुश्किल है, यह रहस्मी है, डरावनी या शौक देने वाली है, लेकिन इन में भूतों की इमेज नहीं देखी, लोग अ इपने हिसाब से भूतों को नाम देते हैं, जैसे पोल्टरजिस्ट्स, डरने वाला भूत, ट्रेसी डूल, होटिंग्स, रेजिजूल, हों तिंग्स, अवशिष्ट भूतिया, इंटेलिजेंट स्कृट्स, इंटेलिजेंट स्पीरिट्स, बुध्यमान, आत्माएं और शे आप से बंती, बेगरती, ढहती है, विज्ञान की भाशा में जब भूतों के बारे में सोचा जाता है, तो सबसे पहले ये बात सामने आती है कि क्या ही ये वस्तु हैं या नहीं, यानि क्या ही ठोस पदार्थ के बीच में से निकल सकते हैं, बिना उन्हें बिगाडे, या व और पर फिजिक्स के फॉर्मूले से देखें तो सवाल उठता है कि अगर भूत इंसानी आत्माएं तो वो कपड़ों में क्यों दिखती हैं, उनके हाथों में डंडे, टोपी और कपड़ें क्यों रहते हैं, जिन लोगों की हत्या हो जाती हैं, कई बार उनकी आत्माएं कोई तारकेक वजह नहीं है, भूतों को पकड़ने या मारने वाले यानी घोस्थन्टर्स, घोस्थन्टर्स अलग अलग तरीके अपनाते हैं, ताकि भूतों आत्माओं की मौझूदगी का पता कर सके, ज्यादातर तरीके वेज्ञानिक होते हैं, भूतों को देखने और उ लेक्ट्रो मैगनेटिक फील्ड डिटेक्टर्स, आयन डिटेक्टर्स, इंफरारेड कैमरा और सिंसिडिव माइक्रोफोन्स, लेकिन आज तक इन में से किसी भी यंत्र में भूतों, को सही से पकड़ा याद देखा नहीं है, सदियों से ऐसा माना जा रहा है कि आग की भूत रहते हैं, वर्तमान में विज्ञानिकों का मानना है कि फिलहाल ऐसी कोई तकनीक है ही नहीं जिससे भूतों की मौजूदगी या उनके आकार, वियवहार का पता किया जा सके, लेकिन सवाल, ये भी उठता है कि अकसर लोगों के फोटोग्राप्स या वीडियो में पी विज्ञानिकों को इनकी जाच करने के लिए पुखता सबूत की जरूरत है, जो फिलहाल नहीं है, अब तो स्मार्ट फोन्स में घोस्टेप्स गोस्टेप्स भी आ गये हैं, जिनके जर्ये आप डरावनी तस्वीरें तयार कर सकते हैं, उन्हें सोशल मीडिया पर डाल सकते हैं, इनसे आप एक कालपने कहानी को असली घटना बता कर पेश कर सकते हैं, जिस से भूतों पर भरोसा और बढ़ता है, लेकिन विज्ञानिक तरीके से रिसर्च करने पर इसका खुलासा हो जाता है कि आपने एपके भूतों का साथ लेकर लोगों से घपला किया है, आखिर यानि उर्जा न तो बनाई जा सकती है, नहीं बिगाड़ी जा सकती है, ये सिर्फ अपना स्वरूप बदल सकती है, इसलिए शरीर से निकलने वाली उर्जा का क्या होता है, क्या शरीर से निकलने वाली उर्जा अपना स्वरूप बदलती है, क्या मरने के बाद शरीर की उर प्रवाइव कर जाए या फिर वे हाप कि शरी में रहे इसे कोई भी भूत पकड़ने वाला ओजहा तांत्रिक या घोस्ट हंटर न देख सकता है न रोक सकता है ऐसे लोग खुद को सुप्रनेचुरल मान लेते हैं ये जान बूज कर ऐसा ड्रामा करते हैं कि जैसे इन्होंने भूतों को देखा हो या उसे पकड़ लिया हो क्योंकि किसी शरीर से निकलने वाली उर्जा इस ब्रहमांड में इतनी छोटी और कम मात्रा में होती है कि वो पकड़ में नहीं आती ऐसी उर्डाओं की हमारे परियावरण में कमी नहीं है भूत असल में होते हैं या नहीं ये सिर्फ उर्जा होते हैं या फिर कुछ और इसे लेकर वेज्ञानिक और पर कुछ भी नहीं खो जा गया है इनके लिए नेंतरित माहौल में प्रयोग करने की जरूरत है लेकिन उन लोगों के मदद की जरूरत नहीं है जो खुद को घोस्ट हंटर, ओजा, तांतरि कहकर लोगों को बेवकूप बनाते हैं लाखों तस्वीरों, वीडियो और आडियो होने के बावजूद आज तक घोस्ट हंटर्स इन्हें पकड़िया देख क्यों नहीं पाए इसके पीछे दो वज़य हो सकती है पहली कि भूत होते नहीं है ये सिर्फ लोगों के दिमाग का वेहम है दूसरा ये की भूत होते हैं लेकिन हमारे पास वेज्ञानिक और तरीके नहीं है जो इनकी मौझूदगी को पुखता कर सके आपको यह रोचक वीडियो कैसी लगी हमको कॉमेंट बॉक्स मैं जरूर बताएं आपका देल की घरायों से धन्यवाद और ऐसे ही मज़ेदार रोचक वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब जरूर कर लें झाल